Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग हॉस्पिटल एंड clinical pharmacy का next chapter radiopharmaceuticals. Radiopharmaceuticals simple सी चीज है, ऐसे सब्सटेंस जो रेडियो एक्टिव होते हैं, पढ़ा ना केमिस्ट्री में, रेडियो एक्टिविटी, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस, ठीक है। इन सब्सटेंस का इस्तेमाल हम लोग अपना क्या करते हैं, डायग्नोस्टिक वगैरह में या ट्रीटमेंट के लिए कई बार करते हैं। यस, आ, कुछ पेशेंट्स, कुछ बीमारियां ऐसी हैं, कुछ डायग्नोज ऐसे हैं चीज़ों को बॉडी के अंदर कोई बीमारी कौन सी है उसको डायग्नोज करने के लिए, कई बार इलाज करने के लिए इनका रेडियो एक्टिव सब्सटेंस का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हो रहा है आजकल, ठीक है। तो बस उसी को लेकर के कुछ बातें हैं कि हमको समझना है कि ये जो सब्सटेंस हैं ये कैसे स्टोर किए जाते हैं, कैसे डिस्पेंस किए जाएंगे, दिए जाएंगे और कैसे इनका डिस्पोजल होगा एक फार्मेसी या क्यों कह ले hospital pharmacy के अंदर, क्योंकि hospital pharmacy पढ़ रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। सिंपल है चीजें। तो थोड़ा सा इसका इंट्रो देखें, बात तो समझ में आई गई होगी। रेडियो एक्टिविटी अगर बात समझ में आ गई होगी तो ये बात समझ में आ गई होगी। तो डेफिनेशन की बात करें तो radiopharmaceuticals are agents used to diagnose certain medical problems. कुछ मेडिकल प्रॉब्लम्स को डायग्नोज करने के लिए, जांचने के लिए कि प्रॉब्लम है कि नहीं है। टू ट्रीट सर्टन डिजीज, और कई बार कुछ बीमारियों को ठीक करने के लिए भी इस्तेमाल हो रहा है। They may be given to the patient in several different ways, कई तरीकों से पेशेंट को दिया जाता है। For example they may be given by mouth, मुंह के जरिए दिया सकता है, बाय इंजेक्शन और प्लेस्ड इनटू द आईज, या आंखों में ड्रॉप डाल के दिया सकता है, और इनटू द ब्लैडर, या डायरेक्टली उसको क्या है, ब्लैडर जो यूरिनरी ब्लैडर होता है वहां पे हम इसको प्लेस कर सकते हैं। अलग अलग तरीके हैं, क्या तरीके होते हैं, कैसे रखते हैं, यहाँ पर वहां पे नहीं जाना अभी, केवल ये समझना है कि हम लोग इसको बॉडी में कई तरीकों से पेशेंट की बॉडी में इसको हम दे सकते हैं। क्लियर हो गया। अब कुछ एग्जाम्पल समझो। बिलियरी ट्रैक्ट ब्लॉकेज, बिलियरी है ना जो बिलियरी डक्ट होती है अपनी लिवर गॉल ब्लैडर वाली, याद आ रहा है कुछ, वहां पे हम लोग टेक्नेटियम टीसी नाइनटी नाइन एम डिसफोनेनिन, डिसोफेनिन, ठीक है, या टेक्नेटियम टीसी नाइनटी नाइन एम लीडोफेनिन का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब ये हैं रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होते हैं, अब इनमें क्या है कहां, वहां नहीं जाना, एग्जाम्पल केवल याद कर लो। ब्लड वॉल्यूम की स्टडी करनी है तो radio activated albumin, sodium chromate C R fifty one का इस्तेमाल हो रहा है। ब्लड वेसल के डिजीज के लिए सोडियम पर टेक्निटेट टीसी नाइनटी नाइन एम का इस्तेमाल हो रहा है। ब्लड वेसल के डिजीज और ब्रेन के लिए तो उसके लिए अमोनिया एन थर्टीन का इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। देन बोन डिजीज के लिए सोडियम फ्लोराइड एफ एटीन का इस्तेमाल हो रहा है, और भी कई चीजों का इस्तेमाल हो रहा है। तो ये क्या है, बोन मेरो डिजीज के लिए हम लोग सोडियम क्रोमेट सी आर फिफ्टी वन का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो कुछ एग्जाम्पल हैं, कोई भी दो चार एग्जाम्पल याद कर लोगे, ठीक है, ताकि डेफिनेशन के साथ जब भी डेफिनेशन दो एग्जाम में लिखते वक्त, जब भी डेफिनेशन दे रहे हो कोशिश करो अगर उसका एग्जाम्पल दे सकते हो तो जरूर दो, बेस्ट होता है, उसके पूरे नंबर आपको मिलते हैं, बल्कि टीचर फिर एक्स्ट्रा नंबर भी देता है, एक्स्ट्रा इन द सेंस कि अगर डेफिनेशन में वो एक नंबर की जगह डेढ़ नंबर तक खींच देता है, तो एग्जाम्पल बहुत जरूरी होते हैं। तो बात समझ में आ गई, radiopharmaceuticals कुछ रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जिसका इस्तेमाल हम लोग बीमारियों को जांचने के लिए और बीमारियों को ठीक करने के लिए करते हैं, that is radiopharmaceuticals. अब यहाँ पे हमारे पास जो टॉपिक है उस पर आ जाते हैं, कैसे स्टोर करेंगे, तो बड़ा सिंपल है, ठीक है। अगर रेडियो एक्टिविटी के बारे में थोड़ा बहुत भी जानते हो, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस के बारे में थोड़ा बहुत जानते हो, तो बहुत ईजिली तुम लोगों को समझ में आ जाएगा। चलो देखते हैं। Because of the short life है ना, इनकी हाफ लाइफ होती है, बहुत जल्दी डिके करते हैं। अब ये डिके करना बेटा ये सब केमिस्ट्री के टर्म है, यहाँ पे नहीं बता पाएंगे, पूरा फुल एक्सप्लेन नहीं होगा, यूं समझ ले ये गल जाते हैं, है ना, जिनको नहीं पता जनरल भाषा में। शॉर्ट लाइफ होती है, लाइफ मतलब ये खत्म हो जाते हैं। अगर मान लो किसी की दस दिन है तो ये अगर एक के एक ग्राम का है तो दस दिन बाद ये केवल पांच ग्राम रह जाएगा, अगले दिन आ, फिर दस दिन के बाद ये केवल कितना रह जाएगा, टू पॉइंट फाइव ग्राम रह जाएगा। यस, यही होता है डिके, वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है, ठीक है, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा। तो इनकी लाइफ छोटी होती है radiopharmaceuticals का। The nuclear pharmacist will order the drug directly from the manufacturer usually through overnight delivery. तो अगर मंगवाना है तो कई बार ऐसा होता है कि कुछ घंटों की ही इनकी लाइफ होती है, तो तुरंत वहां प्रिपेयर किया जाता है और तुरंत वो भेजा जाता है इस्तेमाल करने के लिए। तो ओवरनाइट ऐसा ऑर्डर करेगा कि एक ही रात में वो आ जाए और उसको पेशेंट के ऊपर इस्तेमाल किया जा सके, ठीक है। बात समझ में आ रही है। स्टोरेज, यहाँ पे हम स्टोरेज करने की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं पड़ रही क्योंकि उसकी लाइफ बहुत छोटी है। Then in addition knowledge of shipping, shipping time, delivery schedules and radioactive decay, ठीक है, कितना टाइम लगेगा शिपिंग में आने के आने में, डिलीवरी शेड्यूल क्या रहेंगे, रेडियो एक्टिव डिके किस तरह का रेडियो एक्टिव डिके होता है, ठीक है, radioactive decay loss should be calculated while ordering radioactive pharmaceuticals, है ना। तो ये सारी चीजें देखनी पड़ेंगी हमें क्योंकि जो सामान आ रहा है वो डिके होता जा रहा है, डिक्रीज होता चला जा रहा है। Isotope storage area should be, isotope कह लो या radiopharmaceutical storage area should be as per rules, rules के अकॉर्डिंग स्टोरेज एरिया होना चाहिए। There should be separate lab, ठीक है, अलग से एक लैब होनी चाहिए hospital pharmacy के अंदर for the manipulation and preparation of radiopharmaceutical. जो radiopharmaceutical आ गया है उसमें भी अगर कुछ चेंजेस करने हैं तो उसकी लैब अलग होनी चाहिए, सबके साथ नहीं होगी उसके, क्योंकि उसके अंदर से क्या निकल रहे हैं, रेडिएशंस निकल रहे हैं, ठीक है। Preparation of radiopharmaceutical doses and another calibration, यानी कि अगर तुमको उसके अंदर कोई मैनिपुलेशन करना है, प्रिपेयर करना है, फार्मास्यूटिकल डोज बनानी है पेशेंट के नीड के हिसाब से, डोज कैलिब्रेट करनी है, कितने ग्राम देना है हमें। Treatment room must also be different, जिसके अंदर ट्रीटमेंट दिया जा रहा है वो रूम भी अलग होना चाहिए, पेशेंट को उस रूम में रखा जाएगा जिससे कि ये डोज देते वक्त उसके रेडिएशन से आसपास के पेशेंट्स को नुकसान ना हो। Stored in air tight suitable label, air tight container होना चाहिए, बिल्कुल भी उसके अंदर से रेडिएशन बाहर ना निकले। सूटेबल लेबल्ड कंटेनर, कंटेनर बाकायदा लेबल होना चाहिए। शील्डेड बाय लीड ब्रिक्स, लीड की ब्रिक्स का बना हुआ चैम्बर होना चाहिए, ठीक है। छोटा सा लीड ब्रिक, कई बार तुम लोग जैसे देखा होगा जब तुम लोग पढ़ते होगे, कौन सा बहुत ही फेमस एक्सपेरिमेंट है अपना रुथरफोर्ड एक्सपेरिमेंट है ना, इस टाइप का चैम्बर देखते होगे, इसके अंदर एक रेडियो एक्टिव पार्टिकल रखा है, यहाँ से बीम निकल रही है, याद आ रहा है। तो ये, ये चैम्बर होता है ना, लीड का बना हुआ होता है, जिससे कि रेडिएशन बाहर ना निकले, ठीक है। तो लीड ब्रिक, लीड की बनी, बनी ईंटें मतलब बहुत बड़ी बड़ी नहीं होती है, ब्रिक मतलब छोटी छोटी ईंटें बनाकर चैम्बर तैयार किया जाता है to protect personnel from exposure to primary और सेकेंडरी एमिशंस। रेडियोएक्टिव सब्सटेंस के अंदर से एमिशंस निकलते हैं प्राइमरी और सेकेंडरी, ठीक है, अल्फा बीटा डीके जो होते हैं हमारे, ठीक है, ताकि वो जो पर्सनल दे रहा है उसको, यानी कि जो हमारे फार्मासिस्ट वगैरह है उनको कोई हार्म ना हो। And that complies with national and international regulations concerning the storage of radioactive substance. और जो स्टोरेज वाला पार्ट है वो कंप्लाइज, वो अकॉर्डिंग होना चाहिए किसके, नेशनल और इंटरनेशनल रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग, ठीक है, जो कि concerning the storage of radioactive substances, जो रूल्स रेगुलेशंस कंसर्न करते हैं स्टोरेज को लेकर के, जो उनके लेकर के चिंता जत-, जताते हैं कि किस तरीके से स्टोर करना है, नेशनल और इंटरनेशनल रूल्स के अकॉर्डिंग हमारा स्टोर होना चाहिए, ठीक है। तो थोड़ी सी लैंग्वेज वैसी है, इसको मैं हिंदी में एक्सप्लेन करता रहा हूँ, तुम लोग इसको अपने हिसाब से क्या कर सकते हो, कन्वर्ट कर सकते हो। During storage container may be darken due to radiation, जो क-, जिस कंटेनर के अंदर रखा हो कई बार काला पड़ जाता है, ठीक है। Such darkening does not necessarily involve the deterioration of the preparation, क्योंकि उसके अंदर रेडिएशन निकल रहे हैं तो कंटेनर कई बार काला पड़ जाता है, इसका मतलब ये नहीं कि वो खराब हो गया है। Radiopharmaceuticals intended for parenteral use, intended मतलब जो पेरेंटरल यानी कि डायरेक्ट ब्लड में दिया जाएगा, should be store in such a manner, उसको इस तरीके से स्टोर करना है so that pharmaceutical purity of the product is maintained, वो प्योर रहे, कोई और कंटेमिनेट माइक्रोब्स वगैरह उसके साथ बॉडी के अंदर ना जाए। Lyophilised radiopharmaceutical kit should be stored in refrigerator. Lyophilised होती है जो ठंडा कोल्ड जम, जिसको जमा दिया गया है, ठीक है ना। ऐसा अगर कोई radiopharmaceuticals है जो बिल्कुल ठंडा जमी हुई बर्फ के अंदर रखा जाने वाला सिस्टम है, ऐसी किट जो तैयार होती है तो उसको हम लोग रेफ्रिजरेटर के अंदर ही रखेंगे। तो ये इनकी स्टोरेज कंडीशन हो गई, एक टॉपिक खत्म। Precaution while handling and storage of radioactive substance, क्या क्या हमको प्रिकॉशंस लेनी है जब हमें रेडियो एक्टिव सब्सटेंस को हैंडल करना है। तो पहला प्रिकॉशन है one should not touch the radioactive emitter with hand. जो रेडियो एक्टिव के एमिटर्स होते हैं, पूरा जो यहाँ पर एक सिस्टम रहता है, उसके एमिटर्स को हाथों से टच नहीं करना है, but should be handled by means of forceps. चिमटी होती है उससे उसके एमिटर्स को हम लोग, एमिटर मतलब एक तरह से कह लो कि जहां से उसका एक पार्ट होता है सिस्टम का जो एमिट कर रहा है, एक तरह से हम लोग रेडिएशन जहाँ से एक तरह से निकल रही है, जहाँ से उसका पार्ट निकल रहा है, तो वहां पे हम लोग फोर्सेप्स का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अब ये थोड़ा सा क्या है कि सिस्टम होता है यहाँ पे, अब एग्जैक्टली क्योंकि फार्मास्यूटिकल का रेडिएशंस का जो पार्ट है, ये जो किट है हमारी, उसको थोड़ा सा जब प्रैक्टिकल देखेंगे तो और अच्छा समझ में आएगा। तो फिलहाल सिर्फ इतना समझो, जो एमिटर्स होते हैं उनको हम डायरेक्टली हाथ से टच नहीं करेंगे।
Smoking, eating, drinking activities should not be handled in laboratory. जहां पर ये रेडियो फार्मास्यूटिकल रखे जा रहे हैं वहां पर आपको स्मोक नहीं करना है, खाना नहीं खाना, ड्रिंकिंग एक्टिविटी नहीं करनी है। Where radioactive materials is handled, यानी कि जहां पर रेडियो एक्टिव मटेरियल्स को हैंडल किया जा रहा है, उनका रखरखाव किया जा रहा है, वहां पे आपको ये काम नहीं करने हैं। Sufficient protective clothing and shielding must be used while handling material. Sufficient protective clothing, protective cloth ऐसे होने चाहिए जो प्रोटेक्ट करेंगे, शील्डिंग ऐसी होनी चाहिए, मतलब कि आपका जो क्लोथिंग कपड़ा का पहनावा है वो ऐसा होना चाहिए जो आपको प्रोटेक्शन दे सके उस रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से, ठीक है। Sufficient protective clothing and shielding must be used while handling the material. Shielding मतलब जहां इस्तेमाल हो रहा है वहां से उस कमरे से रेडिएशन बाहर ना जाए। Radioactive material must be stored in suitable labelled container. उसको हमेशा एक लेबल्ड कंटेनर में रखना है। पता चला रख तो दिया, उसके अंदर है क्या समझ में नहीं आ रहा, थोड़ा ना देखोगे ऐसे करके रेडिएशन निकल रहे हैं भैया उसके अंदर से, है ना, बीमार पड़ जाओगे, ठीक है। Covered and preferably in a remote corner, और उसे दूर रखना है। तो शील्डेड बाय लीड ब्रिक्स, जो कवर है, कवर का मतलब क्या है, उसको हमेशा एक लीड ब्रिक के अंदर ही शील्ड करके रखना है और उसके ऊपर एक स्टील का चैम्बर, मतलब एक लीड ब्रिक रहता है, फिर एक कंटेनर सा बना दिया जाता है स्टील का, उसके अंदर उसको रख दिया जाता है, ऊपर लेबलिंग कर दी जाती है कि इसके अंदर है क्या। Area where radioactive materials are stored should be monitored and tested for radioactive regularly. जिस एरिया में इसको रखा गया है, स्टोर किया गया, वहां पर रेडियो एक्टिविटी के लिए लगातार चेकिंग होती रहनी चाहिए कि कहीं रेडियो एक्टिव डिके या रेडिएशन तो नहीं फैल रही हैं। Disposal of radioactive material should be carried out with great care. Disposal इसका बहुत ध्यान से किया जाना चाहिए, जो कि टॉपिक भी आएगा, ठीक है। Now dispensing of radiopharmaceuticals, dispensing की बात कर लें तो डिस्पेंसिंग मतलब अब दिया जा रहा है, तो the dispensing of radiopharmaceutical should be safe, straight forward. Straight forward का मतलब होता है सरल तरीके से, एकदम डायरेक्ट। डायरेक्ट का मतलब हो गया कि बहुत कॉम्प्लिकेट नहीं होना चाहिए, स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल होना चाहिए, एंड रिलायबल, भरोसे के लायक होना चाहिए। An important factor in radiopharmaceutical dispensing has been the production of ready to use kits. जो इंपॉर्टेंट फैक्टर है रेडियो फार्मास्यूटिकल डिस्पेंसिंग में, the production of ready to use kits. ऐसे किट्स प्रिपेयर करना कि हम डायरेक्टली उसको इस्तेमाल कर लें। ये नहीं है कि <clears throat> उसको हम कोशिश यही की जानी चाहिए कि ऐसी किट्स तैयार की जाएं कि डायरेक्टली आए और हम उसको डायरेक्ट पेशेंट के ऊपर इस्तेमाल करें, वो ज़्यादा बेटर रहता है। कोल्ड किट्स भी कहते हैं। कोल्ड जब हम लोग उसको रेफ्रिजरेटर में वगैरह रखते हैं, लायोफिलाइज्ड वाला जो मैंने ऊपर बात की थी ना, जो जमा करके फ्रिज ठंडे कोल्ड, कोल्ड एनवायरनमेंट के अंदर रखी जाती है, तो कोल्ड किट्स कहा जाता है। विच प्रोवाइड इंडिविजुअल और multiple dose and can be reconstituted, ठीक है ना। तो रेडी टू यूज किट्स में होना चाहिए जो इंडिविजुअल या तो एक बार में इस्तेमाल हो जाए या उससे हम लोग उसको मल्टीपल डोज दे सकें, एंड कैन बी रिकॉन्स्टिट्यूटेड, और जरूरत पड़ने पर उसको हम लोग रिकॉन्स्टिट्यूट कर सकें, मिला करके उसे एक नई डोज बना सकें, by the addition of the radionuclide at the time of intended use.
रेडियो न्यूक्लाइड मतलब हम लोग जिस टाइम पर उसे, इंटेंडेड यूज, जिस समय उसको दिया जाना है उस समय रेडियो न्यूक्लाइड, उस radiopharmaceuticals को, उस सब्सटेंस को मिला करके, ठीक है, रिकॉन्स्टिट्यूट करके, जैसे कि हम लोग दवाइयों में क्या करते हैं, पानी और पाउडर को मिला करके रिकॉन्स्टिट्यूट करके फिर दवा दे देते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ पर है, जब जरूरत है तब हमने रेडियो न्यूक्लाइड को क्या किया, रिकॉन्स्टिट्यूट किया, मिलाया और दे दिया। पानी में नहीं, तरीके होते हैं उसके, ठीक है। Chemical reagents are prepared in a sterile environment using apyrogenic raw materials, ठीक है, and dispensed into single multiple unit dose container. The preparation of individual dose can be carried out rapidly and safely when required with minimum manipulation, ठीक है। Chemical reagents are prepared in sterile environment. जो केमिकल रिएजेंट हम लोग प्रिपेयर कर रहे हैं वो एक स्टेराइल एनवायरनमेंट में प्रिपेयर किया जाना चाहिए, जो कि ए पायरोजेनिक होते हैं वहां पे, यानी कि एसेप्टिक कंडीशन, किसी तरह का माइक्रोब्स नहीं होना चाहिए, ठीक है। ए पायरोजेनिक रॉ मटेरियल, जो रॉ मटेरियल रहेगा हमारा, रॉ मटेरियल समझ रहे हो जिससे हम तैयार कर रहे हैं, वो ए पायरोजेनिक होना चाहिए। And dispensed into single और मल्टीपल यूनिट डोज कंटेनर, और उसको हम डिस्पेंस कर देंगे ऐसे कंटेनर में जो सिंगल या तो एक बार में दिया जाने वाला डोज हो सकता है या मल्टीपल यूनिट डोज कंटेनर। ये बात समझ में आ रही है? सिंगल, सिंगल मतलब ये समझो, ठीक है, एम्पुल और वाइल जो होती है अपने पास, जो इस टाइप से एक रहता है, ठीक है, इंजेक्शन जो होते हैं तोड़ा एक ही बार में दे दिया, फिर ये आते हैं हमारे पास, ठीक है, यहाँ से हम इंजेक्शन ले लेके मल्टीपल डोज में देते रहते हैं। तो इसी तरीके से सिंगल डोज या मल्टीपल डोज जिस तरीके से देनी है उस कंटेनर में हम उसको स्टोर कर देंगे। The preparation of individual dose can be carried out rapidly and safely when required with minimum manipulation, ठीक है। तो सिंगल डोज को जनरली क्या करना चाहिए, जब जरूरत है तभी उसे तुरंत बना करके दे देनी चाहिए। The cold kit preparation should be capable of terminal sterilization. अगर तो आप कोल्ड किट की प्रिपरेशन कर रहे हो, कोल्ड किट बताया मैंने, एक तरह का कंटेनर होता है, ठीक है, जिसके अंदर रेडियो सब्सटेंस रखा जाता है, ठीक है, अगर वो बना रहे हो तो वो ऐसा होना चाहिए कि टर्मिनल स्टेरिलाइजेशन, उसको हम लोग क्या कर सकें, स्टेरिलाइज कर सकें, प्रिफर्ड बाय ऑटोक्लेविंग। ऑटोक्लेव होता है बहुत तेज हीट के अंदर हम लोग क्या करते हैं, एक मशीन होती है उसके अंदर रख देते हैं, चीजें ऑटोक्लेव हो जाती हैं, मतलब कि जो माइक्रोब्स होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। और by membrane filtration for removal of microbes, तो माइक्रोब्स को दूर करने के लिए तो यहाँ पर टर्मिनल स्टरलाइजेशन का सिस्टम रहना चाहिए, कैपेबल होना चाहिए कोल्ड किट को, चाहे वो ऑटोक्लेव से हम लोग कर लें चाहे मेम्ब्रेन फिल्टर से कर लें, माइक्रोब्स हटाना जरूरी होता है। तो उसके अंदर स्टरलाइजेशन करने का जो किट ऐसी होनी चाहिए कि वो स्टरलाइज की जा सके। Radiopharmaceutical never go directly to patient. Radiopharmaceutical जो आया है उसको डायरेक्टली पेशेंट को कभी नहीं देना है भाई, वो क्या है, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, पेशेंट को नुकसान कर जाएगा।
They are provided to trained health care professional. जो ट्रेंड हेल्थ केयर प्रोफेशनल है, जो लोग रेगुलर देते हैं, जो हॉस्पिटल के कर-, लोग होते हैं, डॉक्टर हो सकता है, जो ट्रेंड इंसान है उस चीज़ के लिए, फार्मासिस्ट हो सकता है, कोई हो सकता है, उसको देना है, ठीक है। और clinic and then administer to the patient. तो डायरेक्ट पेशेंट के हाथ में नहीं देनी है, डॉक्टर है जो उसका इस्तेमाल करता है या फार्मासिस्ट है जो उसको लगाता है, उनके हाथों में देना है, ठीक है। A record of dispensing of a unit dose such as date, time, dispensing, radioactivity of unit dose, यानी कि एक रिकॉर्ड मेंटेन करना है डिस्पेंसिंग का, उस यूनिट डोज का, कि कब डेट में दी गई है, किस टाइम पे डिस्पेंस की गई है, कितनी रेडियो, रेडियो एक्टिविटी थी उस डोज की, सिरिंज आइडेंटिफिकेशन कोड होना चाहिए, name the designation of staff, किस स्टाफ ने दिया है उसका डेजिग्नेशन क्या है, and whom the dose was delivered should be recorded, किसको दी गई है उसका नाम वगैरह सब होना चाहिए, ठीक है। Identity of dose must be checked. Dose की आइडेंटिटी, वो जो डोज दी जा रही है क्या वो सही है, क्या है वो डोज, वो पक्के से चेक की जानी चाहिए अगेंस्ट द डिस्पेंसिंग डॉक्यूमेंट। जो डिस्पेंसिंग डॉक्यूमेंट है लास्ट में भी ये नहीं कि आ गया तो एक बार फाइनल मैच करना है कि वो जो चीज बोली वही दे रहे हो, कुछ और तो नहीं दे रहे हो, ठीक है। Supplied by the radio pharmacy laboratory और मैन्युफैक्चरर, यानी कि जो डॉक्यूमेंट सप्लाई किया गया है और जो डोज आई है उसको फॉर्मली देने, फाइनली देने से पहले एक बार क्या करना है, हमें मैच करना है। To minimize unnecessary and unavoidable radiation exposure, good radiation practice should be followed. फालतू की रेडिएशंस ना हो, ना निकले, अननेसेसरी, आ, रेडिएशन एक्सपोजर ना हो या कम से कम हो, उसके लिए हमें जैसे कि गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस होता है जीएमपी, वैसे ही जीआरपी गुड रेडिएशन प्रैक्टिस होती है, वो फॉलो करनी चाहिए जिससे कि रेडिएशंस कम से कम फैले या ना फैले। बात समझ में आ रही है, ठीक है। Now disposal of radiopharmaceuticals, कि आखिरकार जब इस्तेमाल कर ली है दवा, ठीक है, या कोई खराब हो गई है या जो भी चीज है, अब जो वेस्ट में आ गया है उसको डिस्पोज कैसे करें। तो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस को हम लोग डिस्पोज कैसे करते हैं, ठीक है, थोड़ा बहुत दिमाग में होगा, बाद बाकी हम यहां देख लेते हैं, ठीक है। तो कह रहा है radioactive materials no longer required, जिसकी अब जरूरत नहीं है, must be disposed to avoid an environmental hazard, ठीक है, उसको डिस्पोज करना है, किसी तरीके से खत्म करना है, दफना देना है, जिससे कि एनवायरमेंट का हजार्ड ना हो। Avoid practice that produce large volume of waste, उस प्रैक्टिस से बचना है, मतलब वो काम नहीं करना है कि अच्छा इकट्ठा कर लो यार एक साथ फेंक देंगे, वो काम नहीं करना है। थोड़ा सा भी आ गया ना तो उसको भी डिस्पोज कर देना, क्योंकि रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है ये। Segregate waste according to half life, हर किसी की हाफ लाइफ अलग अलग होती है, हाफ लाइफ का कॉन्सेप्ट अगर आ गया होगा समझ में, तो सेग्रीगेट मतलब अलग अलग करना है अकॉर्डिंग टू हाफ लाइफ, किसकी कितनी हाफ लाइफ है उसके हिसाब से सबको अलग अलग कर लेना है। Delay and decay of waste that contain short lived nuclide, ठीक है, तो हमको अलग अलग कर लेना है वेस्ट को according half life, delay and decay.
डिले मतलब कितनी देर में वो डिके कर जाएगा, ठीक है, कितनी जल्दी डिके करेगा, उसके अकॉर्डिंग हमें वेस्ट को क्या कर लेना है, सेग्रीगेट कर लेना है। Label the waste before storing, जो वेस्ट है उसको स्टोर करने से पहले हमें लेबल कर देना कि इसके अंदर ये है, इसके अंदर ये है, क्योंकि हम लोग उसको डिस्पोज भी उसी हिसाब से करेंगे। Longer half life nuclide should be incinerated, जो जिनकी हाफ लाइफ बहुत ज्यादा होती है उसको हम लोग क्या कर देंगे, इंसनरेटेड, भस्म कर देंगे, और डीपली बर्न, या बहुत गहराई में जाकर के या पूरी तरीके से जला देंगे in a soil in a separately marked area. ऐसे एरियाज मार्क किए जाते हैं जो पॉपुलेशन से बहुत दूर होते हैं, वहां जाकर के उसे हम लोग जला जुलू करके भस्म करते हैं, ठीक है। अब ये तो हो गया जनरल बातें। The management of radioactive waste involve two stages. इसको डिस्पोज करने के लिए दो स्टेप होती हैं। पहला होता है कलेक्शन, ऑब्वियसली बात है पहले कलेक्ट किया जाएगा। The radioactive waste should be identified and segregated within the area of work. जहां पे उसका इस्तेमाल हुआ वहीं से उसको क्या कर लिया जाएगा, should be identified and segregate. उसे आइडेंटिफाई किया जाएगा कि अच्छा ये ये है, ये ये है, इसको इसमें रखो, इसको इसमें रखो, अलग अलग पैकेट बना लेंगे उसके। When two different half lives like TC ninety nine M and I iodine one thirty one are used, अगर ऐसे सब्सटेंस इस्तेमाल हो रहे हैं जिनकी हाफ लाइफ अलग अलग है, separate waste collection bags and bin should be used for each. अलग अलग उनका जो वेस्ट कलेक्शन बैग होते हैं वो अलग अलग बैग में उन्हें रखा जाएगा। Each bag must bear a label, और हर एक बैग के ऊपर लेबल रहेगा with name of isotope and level of activity, कि कौन सा आइसोटोप है, 31 है कि 32 है, ठीक है, और उसकी लेवल ऑफ एक्टिविटी, एक्टिविटी मतलब एक तरह से उसके अंदर कितनी एक्टिविटी बची हुई है, कितना ज्यादा वो एक्टिव है एक तरह से रेडियो एक्टिव, ठीक है। कलेक्शन हो गया, अब करते हैं डिस्पोजल। डिस्पोजल करने के दो तीन तरीके हैं। पहला तरीका है डाइल्यूट एंड डिस्पर्स या रिलीज इनटू सीवरेज सिस्टम, नाले में बहा दिया तो क्या नुकसान नहीं करेगा उसकी, आ, क्या कहते हैं, यूं कह लो कि उसकी क्षमता इतनी कम हो चुकी होती है कि वो अब नुकसान नहीं करेगा, तो हम उसे सीवर में डाल सकते हैं। कैसे, आओ देखते हैं। This method used if the radioactive material is soluble, अगर वो सॉल्यूबल है और डिस्पर्स्ड इन वाटर या पानी के अंदर घुल जाए, and the quantity disposed per month does not exceed, और जो आप क्वांटिटी बहा रहे हो पानी के अंदर वो हर महीने एक लिमिट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए जो दे रखी होती है मैक्सिमम परमिशन कंसंट्रेशन। जिस पानी में आप उसे बहा रहे हो उस पानी में आप एक महीने में कितनी क्वांटिटी तक डिसॉल्व करवा के या बहा सकते हो, उस लिमिट से ज्यादा आपको नहीं बहानी है, ठीक है। लो एक्टिविटी सॉलिड आर्टिकल्स में लो एक्टिविटी, देखो ये आ गया लो एक्टिविटी, जिनकी एक्टिविटी बहुत कम यानी बहुत ही कम रेडियो एक्टिव रह गए हैं अब, ठीक है। और solid article may be disposed of as ordinary hospital waste, तो ऐसे को हम लोग जो नॉर्मल वेस्ट होता है ना उसकी तरह हम लोग सिंपली डिस्पोज कर सकते हैं, provided the activity of article does not exceed, provided जो एक्टिविटी होती है यानी उसकी जो रेडियो एक्टिविटी है वो 1.35 माइक्रोक्यूरी से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, और overall package concentration does not exceed 135 microcurie per metre cube, area के हिसाब से बात बता दी है। तो अगर इससे ज्यादा नहीं है उसकी एक्टिविटी तो हम उसको नॉर्मली जैसे सिंपल नॉर्मल हॉस्पिटल के वेस्ट होते हैं उसी तरीके से हम इसको पानी में या वेस्ट की तरह हम लोग डिस्पोज कर देंगे। सच आर्टिकल इंक्लूड, इसके अंदर क्या क्या चीजें आ जाती हैं, जैसे वाइल जिसके अंदर रेडियो एक्टिव सब्सटेंस रखा था, या सिरिंज जिसके इस्तेमाल किया है, कॉटन स्वैब जिसमें रेडियो एक्टिव सब्सटेंस लगा हो, टिश्यू पेपर पोछा पाछी की गई हो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस की, एटसेट्रा। ये सारे वेस्ट आते हैं इसके अंदर। Similarly liquid radioactive waste with activity less than less than microcurie, एक माइक्रोक्यूरी से भी कम है level, can be disposed of into the sanitary sewage system, जो अपना नॉर्मल, अ, नाले वगैरह होते हैं उसमें बहा देते हैं, विद एडिक्वेट फ्लशिंग, इतनी ज्यादा फ्लशिंग करते हैं कि पूरा बह जाए, with water following the disposal, पानी के साथ एडिक्वेट फ्लशिंग विद पानी, वाटर, पानी के साथ बहुत सारा फ्लश कर देते हैं, डिस्पोज यानी कि फेंका और फिर बहुत सारा पानी डाल दिया कि जिससे पूरा डिजोल्व हो जाए और चला जाए। क्लियर है? तो ये हो गया हमारा डाइल्यूट एंड डिस्पर्स मेथड। दूसरा है delay and decay method. Delay मतलब देरी और डिके। यहां पे क्या, this method is appropriate for medium activity, ये तो बहुत ही लो वाले थे। अब जो मीडियम एक्टिविटी वाले रेडियो एक्टिव वेस्ट हैं, यानी कि इनकी एक्टिविटी इनसे थोड़ी ज्यादा है, तो अब क्या अगर इसको हम ऐसी बहा देंगे तो ये क्या है, एनवायरनमेंट में हजार्ड कर सकते हैं, आसपास के एनिमल्स हैं, लोग हैं, उनको नुकसान कर सकते हैं। ठीक है, अब है क्या scene, this method is appropriate for medium activity radioactive waste and short life radionuclide. उनकी तो बहुत मतलब, अ, क्या थी, हम्म, ठीक है, सॉल्युबल थे और इनकी लाइफ क्या है बहुत शॉर्ट होती है, जैसे कि आई वन ट्वेंटी थ्री है, टेक्नीशियम नाइनटी नाइन एम है या गैलियम है, those with half life less than a month may be stored. जिनकी हाफ लाइफ एक महीने से भी कम होती है उसको हम लोग क्या कर लेंगे, स्टोर कर लेते हैं। उस वेस्ट को एक प्रॉपर एरिया होता है वहां स्टोर कर लेंगे। अब क्या होगा, the radioactive waste should be stored for a minimum period of about ten half life. मैंने टेन हाफ लाइफ का मतलब क्या हो गया, अगर मान लो कोई चीज दस ग्राम है तो पांच, पांच से ढाई, ढाई से वन पॉइंट टू फाइव आदि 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 हर बार होती चलेगी तो बहुत कम रहे। दस हाफ लाइफ के बाद हम मान के चलते हैं कि उसकी जो एक्टिविटी है वो ना के बराबर रह जाएगी। ठीक है, when after decay only zero point one percent of initial activity, जो शुरुआत में हम लेके आए थे वो बहुत कम मात्रा में ही मंगाते हैं, उतने में काम कर जाता है पेशेंट के ऊपर, उसका केवल जब जीरो पॉइंट वन परसेंट बच जाता है, it is disposed of as low activity solid और लिक्विड वेस्ट। तो उस समय ये बिल्कुल लो हो जाता है, पहले की तरह हो जाएगा, मतलब जब इसकी इनिशियल का केवल जीरो पॉइंट वन परसेंट बचता है, ठीक है, तो हम इसको इस कैटेगरी, ये फिर जो हमारा सब्सटेंस है ये इस कैटेगरी में आ जाता है, ठीक है, जो कि पानी में सॉल्युबल हो जाएगा और नॉर्मल नुकसान नहीं करेगा। ठीक है, तो अब हम इसको क्या कर देंगे, ऊपर वाले सिस्टम की तरह बहा देंगे पानी के अंदर। क्लियर है? तीसरा तरीका क्या है, ट्रांसफर टू ऑथोराइज रिसिपिएंट। अब ये कब करेंगे हम लोग, this is adopted for long lived radionuclide, सालों तक जो जिनकी एक्टिविटी कम नहीं होती है, ऐसे जो radiopharmaceuticals है उसको हम लोग क्या करेंगे, जो ऑथराइज्ड पर्सन्स हैं जो रिसीव करके डिस्ट्रॉय करते हैं उनको बुलाएँगे और उनको वेस्ट पकड़ा देंगे, ठीक है। This adopted for long lived, long lived, uh, radio nuclear, uh, nuclides जिनकी जिंदगी हाफ लाइफ बहुत ज्यादा होती है, and involve transfer of radioactive waste to authorise commercial firms, proper firms को वो दिया हुआ ड्यूटी दे रखी है। डेड बरी, बरी मतलब दफना देते हैं या इंसनरेट जला देते हैं एट अप्रूव, अप्रूव्ड साइट, जिस साइट्स पे बताया गया है उस साइट्स पे ले जाकर के प्रॉपर प्रोसेस के तहत उसको डिस्पोज करेंगे। Each shipment of radioactive waste contain the name, जो शिपमेंट है, जो शिपमेंट आई है, मान लो इस हॉस्पिटल से जो शिपमेंट निकली है उसमें प्रॉपर नाम होना चाहिए, क्या क्या है, एड्रेस, ठीक है, telephone number of waste generator, waste collector, किसने कलेक्ट किया है, volume and total radioactivity of the radionuclide, और कितनी एक्टिविटी है जो तुम लोगों ने वेस्ट उसको दिया है उसकी कितनी एक्टिविटी है, सारी चीजें उस शिपमेंट में जो वेस्ट तुमने दिया है सारी चीजें मेंशन रहती हैं। क्लियर है? तो ये हमारे पास क्या है, थर्ड मेथड है किसका, डिस्पोजल का, जो कि अपने पास, अ, टॉपिक की हेडिंग भी है। क्लियर होगी बातें? ओके, तो ये भी अपना एक छोटा सा चैप्टर था जो कि खत्म हो जाता है। तो करना क्या है तुम सब लोगों को पता है, पढ़ना है, रिवाइज करना है, ठीक है। पीडीएफ का लिंक लेक्चर के नीचे मिल जाएगा, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है मुझे बिंदास कॉल करें, और ऐप का यूज करना चाहते हैं करें, पढ़ाई और अच्छी हो जाएगी। अदरवाइज नोट्स और लेक्चर भी पर्याप्त हैं, जिनको लगता है तो वो नोट्स लेक्चर का इस्तेमाल करें, जिनको लगता है हमें और अच्छी पढ़ाई करनी है वो ऐप पर जुड़ सकते हैं। ओके, तो पढ़ते रहें, रिवीजन करते रहें, ऑल द बेस्ट।